सोनभद्र वैसे तो सोनगाटी और प्राकृतिक सुनदर्ता के लिए प्रसिद्ध है लेकिन जिला मुख्याले से कुछ दूरी पर पंचमुखी महादेव का मंदिर है ये मंदिर पहाडियों से घिरा है और यहां शिव का पंचमुखी स्वरूप है जिसके दर्शन के लिए लोग दूर-दूर से पहुँचते है पंचमुखी महादेव के इस मंदिर में लोगों की मानिता ऐसी है कि जो बाबा भुलेनाद से मांगो वो जरूर मिलता है कोई भी समस्या हो हम लोग यहां आते हैं मंदिर के शिवलिंग को पांचमी शताबदी का बताया जाता है जैसा कि हमने बताया कि یہ मंदिर पहाड़ियों से घिरा है यहां नीचली पहाड़ियां गुफा चित्रों से भरी है जो यह बताती हैं कि यह जगें जन जातियों द्वारा पहले विकसित की गई और बाद में मंदिर का निर्मान हुआ नेपाल के पशुपतिनात मंदिर में शिव का पंचमुखी स्वरूप है भारत में शिव के पंचमुखी स्वरूप के मंदिर गिंती के हैं इसलिए भी इस मंदिर का महत्व खासा बढ़ जाता है पंचमुखी शिव मंदिर में नंदी दर्शन का भी अपना खासा महत्व होता है और सोन भदर के इस मंदिर में भी लोग नंदी की पूजा आर्चना करते हैं सोन भद्र के इस पंचमुखी मंदिर पर अब सरकार भी खासा ध्यान दे रही है और इसके रख रखाव और संगरक्षन की जिम्मेदारी अब सरकार के पास ही है सोन भद्र से अमिट शर्मा के साथ वीडियो डेस्क अमरुजाला.डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें